इस मजेदार कहानी की शुरुआत होती है उस समय से जब अमेरिकी सैनिक अपना मिलिट्री पावर बढ़ाने के लिए लगातार एक्सपेरिमेंट्स करते जा रहे थे। उन्होंने कई सालों तक रिसर्च करने के बाद एक ऐसी जगह को चुना जहां पर वो अपने RADIO ACTIVE बॉम्ब्स को ब्लास्ट करते और उन्हें टेस्ट करते कि ये प्रॉपरली चल रहे हैं कि नहीं। और अगर ये सब अच्छे से हो गया तब अमेरिकी सोल्जर्स अपने दुश्मन देशों पर इसे यूज कर सकते हैं। लेकिन एक बात बहुत ही ज्यादा डरावनी थी कि अमेरिकी सैनिक जिस जगह पर इस पूरे बॉम्ब का टेस्टिंग कर रहे थे वो जगह पूरी तरीके से रेडियो एक्टिव हो जाती है। और अब तो इस रेडियो एक्टिवनेस का असर पास वाले गांव में भी होने लगा था। जब ये सारी चीजें न्यूज में आई तब अमेरिकी सोल्जर्स ने साफ साफ कह दिया होता है कि हमने ऐसा कोई भी एक्सपेरिमेंट किया ही नहीं है। अमेरिकी गवर्नमेंट ये बिल्कुल भी नहीं चाहती थी कि दुश्मन देशों को उनके प्लान के बारे में पता चले। और अब वो पूरा इलाका इस तरीके से रेडियो एक्टिव हो गया था कि लोगों के बच्चे भी अपंग पैदा हो रहे थे। ये सारी चीजें जो अमेरिकी सेनाएं कर रही थी वो इंसानी प्रजाति के लिए बहुत ही ज्यादा खतरनाक था। लेकिन ये सारी चीजों का इतना बुरा परिणाम होगा ये किसी ने भी अंदाजा लगाया ही नहीं था। उसी जगह पर हमें दो वैज्ञानिक दिखाए जाते हैं जिन्होंने अपने चारों तरफ रेडियो एक्टिव सूट पहना था, क्योंकि अगर कोई भी इंसान रेडियो एक्टिव इलाके में चला गया तब उसकी बहुत ही बुरी हालत हो जाएगी। दोनों वैज्ञानिक अपना रिसर्च कर रहे होते हैं, तभी उन दोनों के ऊपर एक ज़ॉम्बी टाइप आदमी ने हमला कर दिया था, जो देखते ही देखते वहां पर आए हुए वैज्ञानिकों को मार देते हैं। इस बात को कुछ महीने बीत चुके थे, लेकिन सरकार इसे छुपाना चाहती थी। अब हमें उस रेडियो एक्टिव वाले इलाके के कुछ दूर एक गैस स्टेशन दिखाया जाता है, जहां पर स्टीव नाम के एक आदमी का घर होता है। स्टीव तो गहरी नींद में सोया हुआ था, तभी उसे अचानक बाहर से किसी के चिल्लाने की आवाज आती है। स्टीव तो अपनी शॉटगन लेकर बाहर देखने चला गया था कि आखिर वहां पर क्या मौजूद है। स्टीव थोड़ी दूर आगे जाने के बाद पता नहीं किसी को जोर जोर से चिल्ला रहा था, बट उसे कोई दिखाई नहीं देता तो वापस अपने घर में आने लगता है। स्टीव ने नोटिस किया कि उसके घर के सामने एक बैग रखा हुआ है। उसे देखकर स्टीव जवाब दे रहा था कि मैं अभी भी तुम्हारी कोई मदद नहीं कर सकता, और अब वो बैग को लेकर तुरंत ही घर के अंदर चला जाता है। बैग को ओपन करके देखने के बाद उसके अंदर कई सारी कीमती चीजें रखी गई थी, सोना, चांदी और बहुत सारी ज्वेलरीज। साथ ही साथ स्टीव को एक छोटा सा बॉक्स मिला जिसके अंदर किसी इंसान के बॉडी पार्ट्स काट कर रखे गए थे। स्टीव बहुत ही ज्यादा चौंक जाता है। तभी अचानक स्टीव के पीछे से कोई काला साया गुजरते हुए दिखाई दे रहा था, यानी कि स्टीव के अलावा उसके घर में कोई और भी मौजूद है। अब हमें यहाँ गैस स्टेशन पर एक फैमिली आते हुए दिखाई जाती है, जिसके अंदर एक बूढ़ा आदमी बॉब और उसकी वाइफ ईथल थी। बॉब की दो बड़ी बेटियां होती हैं और एक छोटा बेटा होता है। बड़ी बेटी का नाम लिन था, जो अपने हस्बैंड के साथ आई हुई होती है। उनके पास दो जर्मन शेफर्ड कुत्ते भी थे जो बहुत ही ज्यादा वफादार हैं। बॉब तो अपनी फैमिली के साथ सैन डिएगो जाने के लिए निकला हुआ था। गाड़ी में पेट्रोल भराने के बाद स्टीव अचानक बॉब के सामने आता है और उसे सैन डिएगो पहुंचने का सबसे छोटा रास्ता बताता है। बॉब को इन सारी चीजों के बारे में जानकारी ही नहीं थी, इसीलिए उसने स्टीव द्वारा बताए गए छोटे रास्ते को चुनने का डिसीजन लिया।
अब बॉब कार के साथ अपनी फैमिली को लेकर निकल पड़ता है डेस्टिनेशन की तरफ, पर थोड़ी दूर आगे जाने पर ही उनके रास्ते में बड़े बड़े स्पाइक्स निकल चुके थे, जिसकी वजह से उनकी कार के टायर पंक्चर हो जाते हैं। आउट ऑफ कंट्रोल होने के कारण कार एक बड़े से पत्थर से जाकर टकरा गई थी, जिससे कि वो पूरी तरीके से डैमेज हो जाती है। एक्सीडेंट होने के बाद गाड़ी के अंदर से सारे फैमिली मेंबर्स बाहर निकल गए थे। पता नहीं क्यों फैमिली के वो दोनों जर्मन शेफर्ड अचानक पहाड़ की तरफ भागने लगे होते हैं, जैसे कि उन्हें किसी के होने का सेंस हुआ हो और वो उन्हें पकड़ना चाहते हैं। बॉब का सबसे छोटा बेटा माइक उन दोनों जर्मन शेफर्ड को पकड़ने के लिए चला जाता है। दोनों डॉग्स तो पथरीले वाले इलाके के एकदम ऊपर चले गए थे। बॉब ने नोटिस किया कि यहाँ दूर दूर तक कुछ भी दिखाई नहीं दे रहा है। उसे लग रहा था कि टायर गर्मी की वजह से पंक्चर हो गया। किसी का भी ध्यान उन नुकीले स्पाइक्स के ऊपर जाता ही नहीं। इसीलिए अब कोई दूसरा ऑप्शन ना होने के कारण बॉब ने डिसीजन लिया कि वो पीछे वाले गैस स्टेशन में पैदल जाएगा और वहां से किसी की मदद लेकर यहाँ पर आएगा। अब हमें उस पथरीले वाले इलाके पर माइक दिखाया जाता है जो अपने दोनों डॉग्स को पकड़कर वापस ला रहा था। पर तभी हम पहाड़ की चोटी पर एक आदमी को देखते हैं जो बॉब की फैमिली पर चुपके से नजर रख रहा था। इस बारे में बॉब की फैमिली में से किसी को भी नहीं अंदाजा होता। थोड़ी देर में ही माइक उन दोनों कुत्तों को अपने फैमिली के पास लेकर आ जाता है। अब यहाँ बॉब अपनी बेटी लिन के हस्बैंड डग से कुछ बात कर रहे थे कि हमें मदद लाने के लिए दो अलग अलग रास्तों पर जाना पड़ेगा, इसीलिए वो दोनों अलग रास्ते पर जाने का डिसाइड करते हैं और जिसे भी सबसे पहले मदद मिलेगी वो उसे फैमिली वालों के पास लेकर आ जाएगा। इससे हमारे बचने के चांसेस और भी ज्यादा बढ़ जाएंगे। डग भी इस प्लान से अब एग्री हो जाता है और अब वो दोनों निकल पड़े थे अपने अपने रास्ते की तरफ। बॉब ने डग को अपने प्रोटेक्शन के लिए गन दी थी, लेकिन डग उसे लेने से मना कर देता है क्योंकि वो कोई भी शोरगुल नहीं चाहता था। लेकिन अब उस गन को माइक ने ले लिया होता है। माइक की दूसरी बहन जिसका नाम एमा था, वो तो बहुत ही ज्यादा हॉट फील कर रही थी, इसीलिए वो कार के अंदर आराम करने के लिए चली जाती है। एमा ने जैसे ही दरवाजा खोला तब उसके अंदर से एक जर्मन शेफर्ड कुत्ता वहां से लगातार वापस पहाड़ की तरफ भागने लगता है। माइक तो अपने डॉग को पकड़ने के लिए उसके पीछे भागने लगा था, लेकिन थोड़ी दूर जाने के बाद माइक अपने कुत्ते की चिल्लाने की आवाज सुनता है। जैसे ही वो वहां पर पहुंचा तब उसने देखा कि उसके कुत्ते को किसी ने जान से मार दिया है। माइक पूरी तरीके से शॉक हो गया था कि ऐसा कैसे हो सकता है, आखिर इस बीहड़ वाले इलाके में हमारे अलावा कौन मौजूद है। अब माइक अपनी जान बचाकर वहां से जैसे ही भागने जाता है तभी उसने चट्टान के ऊपर एक अजीब तरीके के आदमी को देख लिया था, जिससे डर कर वो एक गुफा में आकर गिर जाता है। सर पर चोट लगने के कारण माइक पूरी तरीके से बेहोश हो चुका था। थोड़ी देर बाद माइक के पास एक अजीब तरीके की लड़की आती है। उस लड़की का नाम रूबी होता है, लेकिन उसका पूरा चेहरा एकदम अजीब तरीके का था। दरअसल वो एक म्यूटेंट लड़की थी जो उस रेडियो एक्टिव एरिया में जाने के बाद पूरी तरीके से बदल गई। लेकिन रूबी यहाँ पर माइक को चोट नहीं पहुंचाती, वो तो उसे बचाना चाहती है अपने खतरनाक भाई से। रूबी का खतरनाक भाई जिसका नाम ट्रंक होता है, वो ऊपर से माइक को खाने के लिए देख रहा था। ट्रंक एक बहुत ही खतरनाक म्यूटेंट होता है जो यहाँ से आने जाने वाले लोगों को खा जाता था, लेकिन ये बात अभी तक बॉब के फैमिली वालों को कुछ भी नहीं पता है।
रूबी लगातार माइक को प्रोटेक्ट करने लगी थी अपने खतरनाक भाई से। अब यहाँ हमें डक को दिखाया गया जो चलते चलते एक बहुत ही बड़े बीहड़ वाले इलाके में पहुंच जाता है। डक ने नोटिस किया कि उस जगह पर बहुत सारी गाड़ियां रखी गई हैं जो चलती नहीं थी। नीचे जाकर जब डक ने पास से देखा तब उसे कुछ समझ में नहीं आता कि इतनी कार यहाँ पर क्या कर रही हैं। डक हर एक कार को अच्छे से चेक करने लग गया कि उनके अंदर कुछ सामान की चीजें मिल जाए, लेकिन डक और उसकी फैमिली वालों को क्या पता था कि आगे आने वाला समय उनके लिए खतरनाक होने वाला है। वहीं दूसरी तरफ अब हमें बॉब दिखाया जाता है जो चलते चलते उसी पेट्रोल स्टेशन पर आ गया था। बॉब पेट्रोल स्टेशन पर काम करने वाले उस आदमी जिसका नाम स्टीव होता है उसे आवाज दे रहा था, पर स्टीव बॉब को कुछ जवाब नहीं देता। इसीलिए अब बॉब स्टीव से मदद मांगने के लिए उसके घर के अंदर चला गया होता है। बॉब चारों तरफ नजर घुमा रहा था लेकिन उसे स्टीव कहीं दिखाई नहीं देता। पर जब बॉब की नजर दीवार पर लगे हुए पोस्टर्स पर गई तब वो पूरी तरीके से शॉक हो गया था। बॉब को दीवार पर लगे हुए कुछ ऐसे पोस्टर्स दिखाई दिए जिससे कि उसके पैरों तले जमीन खिसक गई। वो जल्द से जल्द घर से बाहर निकलकर स्टीव की कार में बैठ जाता है वहां से अपने फैमिली के पास जाने के लिए। पर तभी बॉब को एक जगह से किसी की रोने की आवाज सुनाई दे रही थी। बॉब ने हिम्मत की और डायरेक्टली गन लेकर उस जगह पर देखने चला गया। उसने जैसे ही दरवाजा ओपन किया तब उसके अंदर तो स्टीव मौजूद था जो दारू पी रहा था। स्टीव पता नहीं क्यों किसी वजह से बहुत ही ज्यादा फ्रस्ट्रेटेड और एकदम परेशान था। बॉब जैसे ही स्टीव से पूछने गया कि आखिर प्रॉब्लम क्या हुई है, तभी स्टीव ने बॉब के हाथ से गन छीन ली और खुद को ही गोली मार दी। बॉब ये सारी चीजें देखकर एकदम से चौंक जाता है और स्टीव की गाड़ी में जाकर बैठ जाता है। बॉब गाड़ी चालू करके वहां से जाने ही वाला था, तभी गाड़ी के अंदर एक म्यूटेंट आदमी पहले से ही बैठा होता है जिसकी बुरी नजर बॉब पे थी। और अब उस म्यूटेंट आदमी ने बॉब को पकड़ा और उसे मार मार कर बेहोश कर दिया। वहीं दूसरी तरफ अब हमें बॉब की बेटी एमा दिखाई जाती है जो अपने भाई माइक के इतने देर से वापस न आने पर उसे ढूंढने चली गई थी। एमा उसी पहाड़ वाले इलाके की तरफ जाते रहती है जिस तरफ माइक डॉग को पकड़ने के लिए भागा था। एमा लगातार अपने भाई को आवाज लगाते जा रही थी, पर माइक तो अभी भी बेहोश पड़ा हुआ था जिसके ठीक सामने वही म्यूटेंट गर्ल होती है। रूबी ने जैसे ही एमा की आवाज सुनी तब वो वहां से चली जाती है। एमा ने बहुत ही ज्यादा सर्च करने के बाद अपने छोटे भाई माइक को ढूंढ लिया और उसे अपने बाकी फैमिली मेंबर्स के पास लेकर आ गई। माइक को सर पे थोड़ी सी चोट लगी थी, इसीलिए उसका इलाज भी होने लगा। लेकिन माइक यहाँ पर अपनी बहनों को बिल्कुल भी नहीं बताता कि उनका एक डॉग को किसी ने मार दिया है। वो सिर्फ इतना कह रहा था कि ये जगह मुझे बहुत ही ज्यादा खतरनाक लग रही है। तभी अचानक कार के ट्रेलर के बाहर से किसी के ठकठकाने की आवाज आती है। माइक बहुत ही ज्यादा घबराते हुए कह रहा था कि कोई भी बाहर मत जाना, और अब वो खुद ही गन लेकर धीरे धीरे बाहर की तरफ निकलता है। पर उस जगह पर तो लिन का हस्बैंड डक मौजूद था जो अब सही सलामत वापस लौट चुका है। डक को जो सारी चीजें मिली उसने वहां से उठा ली थी। वो अपने फैमिली मेंबर्स को बताता है कि जिस रास्ते पर मैं गया था वहां से आगे जाने का रास्ता है ही नहीं, और अगर हमारे फादर बॉब 12 बजे से पहले नहीं आए तब हम सब सुबह होने पर उसी पेट्रोल स्टेशन की तरफ चल पड़ेंगे। अब ये डिसाइड होने के बाद सभी लोग सोने चले जाते हैं।
डक और लिन बाहर आकर अपने कार में सो रहे थे और वहीं बाकी सब कार के ट्रेलर में। बट यहाँ माइक को तो बहुत ज्यादा कोशिश करने के बाद भी नींद नहीं आ रही थी। माइक तो इस जगह से बहुत ही ज्यादा डरने लगा था और जब माइक को थोड़ा सा कंट्रोल नहीं हुआ तब वो तुरंत ही बाहर निकल के डक और लिन के पास चला गया था जो कार में सोए हुए होते हैं। माइक ने डक को सारी बातें बता दी होती हैं कि कैसे उसके एक कुत्ते को किसी अनजान चीज ने मार दिया था और तब से ही बड़े अजीब तरीके की चीजें उनके फैमिली के साथ घट रही हैं। ये बात सुनने पर डक माइक पर भरोसा कर लेता है क्योंकि उसे भी आगे जाने पर काफी वियर्ड चीजें मिली थी। पर तभी अचानक पहाड़ के ऊपर से किसी के चिल्लाने की आवाज आती है और वहां पर तो धमाका भी हो गया था। डक और माइक जल्द से जल्द उसे देखने चले जाते हैं, लेकिन अफसोस की बात ये थी कि वहां पर और कोई नहीं बल्कि माइक के फादर बॉब होते हैं, जिन्हें उन खतरनाक म्यूटेंट्स ने पकड़कर पूरा का पूरा जला दिया था। बॉब की तो एक बुरी तरीके से मृत्यु हो जाती है। माइक तो एकदम से रोने लगा क्योंकि उसके आंखों के सामने उसके फादर की मौत हो गई। डक माइक को संभालता रहता है कि अब तुम्हारे फादर को कोई नहीं बचा सकता। वहीं दूसरी तरफ जब लिन अपने कंटेनर में आती है तब उसने देखा कि एक खतरनाक म्यूटेंट ने उसके बच्चे को पकड़ रखा है। साथ ही साथ उन भयानक म्यूटेंट्स ने एमा को भी अपने हाथों में जकड़ कर रखा था। उस म्यूटेंट ने तो लिन के बच्चे पर बंदूक तान दी थी और उसे मारने वाला था। वो तो लिन के साथ जोर जबरदस्ती भी करने लगता है। इतनी ज्यादा आवाज होने के कारण वहां पर लिन की मदर आ गई थी और वो उस खतरनाक म्यूटेंट को देखकर उसे मारने जाती है। तभी उस म्यूटेंट को पता चल गया और उसने गन निकालकर डायरेक्टली लिन की मदर को गोली मार दी। लिन की मदर उसके आंखों के सामने अपना दम तोड़ देती है। ट्रेलर में से गोली चलने की आवाज सुनने पर माइक और डक तुरंत ही वहां से भागकर आते रहते हैं। अब वो म्यूटेंट एमा पर भी गन पॉइंट करके उसे मारने जा रहा होता है। तभी लिन ने गुस्से में आकर एक स्क्रू ड्राइवर उस म्यूटेंट के पैर में घुसा दिया था। वो म्यूटेंट इतना ज्यादा चिढ़ जाता है कि उसने अगले ही मोमेंट में लिन को गोली मार दी थी। पर अब वो देखते हैं कि उस जगह पर अब माइक और डक भी लगातार आ रहे हैं, इसीलिए वो दोनों म्यूटेंट जल्द से जल्द वहां से निकल जाते हैं। डक और माइक ने जैसे ही वहां पर एंट्री मारी तब लिन और उसकी मदर दोनों की ही जान चली गई थी। डक देखता है कि उसका बच्चा भी वहां पर मौजूद नहीं है, जिसे कि वो जानलेवा म्यूटेंट्स ही अपने साथ लेकर चले गए हैं। माइक तो इस तरीके से अपने फैमिली वालों को मरते देखकर बहुत ही ज्यादा रोने लग जाता है, पर अब वो किसी भी हालत में इन सारी चीजों का बदला लेना चाहता था। वो गन लेकर तुरंत ही म्यूटेंट्स के पीछे भागने की कोशिश करता है, लेकिन डक ने माइक को रोकते हुए कहा कि ये सही समय नहीं है उनके ऊपर हमला करने का। अगर तुम इस हालत में म्यूटेंट्स के पास जाओगे तब तुम भी अपनी जान खो बैठोगे। हमें अपने फैमिली मेंबर्स का उन म्यूटेंट्स को मारकर बदला लेना है, इसीलिए हमें थोड़ा शांति से काम लेना पड़ेगा। तभी अचानक बाहर से उस दूसरे जर्मन शेफर्ड कुत्ते की भौंकने की आवाज आने लग जाती है। डक और माइक जब देखने गए तब उस कुत्ते के मुंह के अंदर एक वॉकी टॉकी होता है। ये वॉकी टॉकी किसी और का नहीं बल्कि उसी म्यूटेंट का था जिसका नाम ट्रंक है। शुरुआत में जब वो दोनों म्यूटेंट्स यहाँ पर आए थे तब इसी कुत्ते ने ट्रंक के ऊपर हमला किया और उससे वॉकी टॉकी छीन लिया। यानी कि अब माइक और डक इस वॉकी टॉकी की मदद से उस म्यूटेंट से बात कर सकते हैं। सुबह होने पर डक अपने कुत्ते को लेकर उस पहाड़ी वाले इलाके पर जाने लगा, क्योंकि उसे किसी भी हालत में अपने बच्चे को उन म्यूटेंट से बचाना ही होगा। डक का कुत्ता अपनी सूंघने की एबिलिटी का यूज करके उस पहाड़ की तरफ चल देता है, जहां पर वो जानलेवा म्यूटेंट्स रहा करते थे। डक तो अब अपने कुत्ते के साथ ट्रेवल करते हुए एक बड़े से दरवाजे के पास पहुंच जाता है जो दूसरी तरफ खुलता था। वो दोनों तो लगातार बड़ी चालाकी से दूसरी तरफ जाने लगते हैं। डक को अब किसी भी हालत में उन म्यूटेंट से अपने बच्चों को बचाना ही होगा, इसीलिए वो बिना रुके लगातार चलता ही जाता है। अब डक को थोड़ा बाहर आने के बाद एक बहुत ही बड़ा गांव दिखाई दिया। ये गांव इस बीहड़ वाले इलाके के एकदम बीचों बीच मौजूद होता है। चौंकाने वाली बात ये थी कि उस गांव के अंदर जो भी लोग रहते थे वो म्यूटेंट होते हैं, जिनके ऊपर शायद गवर्नमेंट द्वारा परफॉर्म किए गए उस रेडियो एक्टिव बॉम्ब के इफेक्ट हुआ होगा और इतनी ज्यादा रेडियो एक्टिव किरणों के बॉडी पर पड़ने के कारण वो सारे लोग म्यूटेंट में कन्वर्ट हो गए। वो जिंदा तो थे लेकिन उनका माइंड और बॉडी पूरी तरीके से बदल चुकी होती है। अब डक जल्द से जल्द अपने कुत्ते के साथ लगातार उस गांव की तरफ जाने लगता है। डक तो इतना ज्यादा परेशान हो गया था कि वो हर घर में जाकर अपने बच्चे को चेक कर रहा होता है। लकीली एक घर में उसे अपना बच्चा बेड पर पड़ा हुआ मिल भी गया था, लेकिन उसने नोटिस किया कि वहां पर तो एक लेडी म्यूटेंट पहरा दे रही है जो बच्चों को संभालती थी। डक तो अब चोरी चुपके उस घर के अंदर घुस जाता है और अपने बच्चे को लेकर वहां से जाने लगता है, लेकिन शायद उस लेडी म्यूटेंट ने डक को देख लिया था और अब वो उसके पीछे आकर डक के सर पे हमला कर देती है, जिससे कि डक बेहोश हो गया था। थोड़ी देर बाद जब डक की आंख खुली तब वो अपने आप को एक फ्रीजर में पाता है। वहां से बाहर निकल के वो अपने बच्चों को लगातार चेक करने लगा था। तभी उसे चेयर पर बैठा हुआ एक और खतरनाक म्यूटेंट मिलता है जिसका नाम बिग ब्रेन था। बिग ब्रेन डक को बता रहा होता है कि हमारी ये हालत पहले नहीं थी, कुछ सालों पहले हम भी तुम्हारी तरह सिटी में रहा करते थे, लेकिन गवर्नमेंट ने रेडियो एक्टिव बॉम्ब को एक्सपेरिमेंट करने के लिए हमें शहर से निकाल दिया और फिर हमें यहाँ बंकर्स में ट्रांसफर कर दिया। लगातार होने वाले रेडियो एक्टिव बॉम्ब के टेस्टिंग के कारण वो सारी जगह एकदम रेडियो एक्टिव हो गई, जिसकी वजह से हम सभी गांव वालों के बॉडी पर इफेक्ट पड़ा और हम खतरनाक म्यूटेंट्स में बदल गए। हमारी होने वाली जनरेशंस पर भी इसका असर पड़ रहा था। जब डक ने बिग ब्रेन से पूछा कि आखिर मेरा बेटा कहाँ पर मौजूद है, तब बिग ब्रेन उसे कुछ बताता ही नहीं और अब अचानक एक दूसरा म्यूटेंट आ जाता है कुल्हाड़ी लेकर डक को मारने के लिए। डक अपने आप को बचाने की बहुत ज्यादा कोशिश कर रहा था, लेकिन अंत में आकर उसे उस दूसरे म्यूटेंट की जान लेनी ही पड़ती है। पर इन सारी चीजों में डक काफी ज्यादा घायल हो चुका था। बिग ब्रेन ने तो अचानक अपने वॉकी टॉकी पर आदेश दे दिया होता है कि डक के बेटे को जान से मार दिया जाए। डक को पता था कि चाहे कुछ भी हो जाए बिग ब्रेन उसे बताने नहीं वाला, इसीलिए अब डक ने गुस्से में आकर बिग ब्रेन की भी जान ले ली। वहीं दूसरी तरफ हमें ट्रंक दिखाया जा रहा था जिसे आदेश मिला होता है कि वो डक के बेटे को जान से मार दे।
उसने जैसे ही मारने के लिए बच्चे के ऊपर से कपड़ा हटाया, तब वहां पर तो डक का बच्चा नहीं बल्कि एक सुअर होता है। ट्रंक तो ढूंढने लग गया था कि आखिर वो बच्चा कहाँ पर गया है। दरअसल ट्रंक की बहन रूबी ने ही डक के बच्चे को बचा लिया था और उसे एक सेफ जगह पर लेकर आ गई थी। रूबी वही म्यूटेंट होती है जिसने माइक की भी जान बचाई थी, क्योंकि वो किसी दूसरे इंसानों की जान लेने में बिल्कुल भी विश्वास ही नहीं रखती थी। रूबी तो अब डक के बच्चे को अपने भाई से बचा रही होती है, क्योंकि अगर उसके हाथ में ये बच्चा लग गया तब वो उसे जान से मार देगा। यहाँ कार के पास माइक अपनी बहन के साथ बहुत सारे जाल बिछा रहा होता है उन म्यूटेंट्स को फंसाने के लिए, क्योंकि वो इस तरीके से ही उन म्यूटेंट से बच पाएंगे। थोड़ी देर के अंदर ही अंदर उनके पास एक म्यूटेंट आता है जो लगातार माइक का पीछा करने लगा था। माइक उसे गुमराह करते हुए एक पत्थर के पीछे छुप जाता है और अब उस म्यूटेंट ने कार के पास आकर उसका दरवाजा खोला, जिससे कि वहां एक बहुत ही बड़ा धमाका होता है और वो म्यूटेंट वहीं पर ब्लास्ट हो जाता है। अब यहाँ डक ने रूबी को देख लिया था जिसके हाथ में उसका बच्चा होता है, लेकिन रूबी डक और उसके बच्चे को कोई भी चोट नहीं पहुंचाना चाहती थी। वो तो उसका बच्चा डक को देने आ रही होती है, लेकिन तभी उस जगह पर ट्रंक आ गया था जो डक पर हमला करने लगा होता है। दोनों के बीच बहुत ही ज्यादा घमासान लड़ाई चल रही थी, लेकिन डक ने ट्रंक को बहुत ज्यादा मारकर बेहोश कर दिया था। रूबी ने तो डक के बच्चे को एकदम सही सलामत उसके हाथ में दे दिया, लेकिन डक को जरा भी अंदाजा नहीं होता है कि उसके पीछे जो म्यूटेंट मौजूद था यानी कि ट्रंक, वो अभी भी जिंदा है। ट्रंक तो अपनी गन लेकर खड़ा हो जाता है डक के ऊपर फायर करने के लिए। तभी रूबी उसे बचाने के लिए अपने भाई के पास भागने लगी और उसे लेकर पहाड़ के ऊपर से नीचे कूद गई। गिरने के बाद दोनों ही मारे जाते हैं और अब डक अपने बच्चे को लेकर जल्द से जल्द माइक और एमा के पास पहुंच गया था, जो शायद सोच रहे होते हैं कि हम यहाँ से बचकर निकल जाएंगे। लेकिन अफसोस की बात ये थी कि उन चारों को कोई दूर से दिख रहा होता है जो शायद अब उन सभी के ऊपर हमला करने वाला है, क्योंकि अब उस पूरी जगह को म्यूटेंट्स की पूरी सेना ने घेर लिया था। और इसी सस्पेंस के साथ हमारी ये कहानी यहीं खत्म हो जाती है। सो व्यूअर्स, आपको ये स्टोरी कैसी लगी कमेंट सेक्शन में बताना भूलना मत। और अगर आपको मेरा एक्सप्लेनेशन एक परसेंट भी अच्छा लगा होगा ना तो वीडियो को लाइक एंड चैनल को सब्सक्राइब जरूर जरूर कर देना। मिलते हैं इसी तरीके की मजेदार कहानियों में, तब तक के लिए बाय बाय।